Hi everyone, welcome to my channel. आज की मेरी वीडियो का टॉपिक है, यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे अगर आपको कोई इशू है, कोई आपकी कंप्लेन है GST से रिलेटेड या आपको कोई पोर्टल से रिलेटेड कोई इशू है, तो पहले क्या करते थे हम जनरली एक ईमेल आईडी जो हमें प्रोवाइड की गई थी help desk at the rate S T dot G O V dot in, हम उस पर ईमेल करते थे, पर वहाँ से बहुत मुश्किल से कोई रिप्लाई आता था, आता भी था तो ऐसा रिप्लाई आता था जिससे क्वेरी सॉर्ट आउट ही नहीं होती थी। तो अब अगर आप GST की वेबसाइट ओपन करेंगे, वहाँ पर स्पेसिफिकली इन्होंने मेंशन करके एक मैसेज दिया है कि प्लीज़ उस ईमेल आईडी पे आप अब ईमेल ना करें, क्योंकि इन्होंने एक अपना पोर्टल इशू किया है, ग्रीवेंस पोर्टल फॉर GST. उस पोर्टल पे जाकर आपको अपनी कंप्लेंट रजिस्टर करनी है और जल्दी से जल्दी आपके पास आ जाएगा उसका रिप्लाई। तो इस वीडियो में हम देखेंगे आपको किस वेबसाइट पे जाना है, कैसे अपनी कंप्लेंट रजिस्टर करनी है और कैसे मिलेगा आपको रिप्लाई। लाइव हम देखेंगे, बने रहे मेरे इस वीडियो के साथ। जल्दी से क्लिक कर लें सब्सक्राइब के बटन पे अगर आपने अभी तक नहीं किया है। नीचे आप देख सकते हैं रेड कलर का सब्सक्राइब बटन, इस पे क्लिक कर लें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा टॉपिक ग्रीवियंस या complaint redressal portal for GST. इसके लिए आपको जिस वेबसाइट पे जाना है उसका नाम है self service dot G S T system dot in. इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दिया है, वहाँ से क्लिक करके भी आप इस वेबसाइट पे जा सकते हैं। जैसे ही आप वेबसाइट को ओपन करेंगे तो ये पेज अपीयर हो जाएगा जो भी आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, goods and service tax grievance redressal portal for GST. बहुत ही सिंपल पोर्टल है, बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं बनाया है, सिंप्लीफाई करके बनाया गया है। दो टैब आपके पास हैं, रिपोर्ट इशू या कंप्लेंट। अपनी कंप्लेंट डालने के लिए आपको इस टैब पे क्लिक करना है और स्टेटस चेक करने के लिए, मतलब जब आपका कंप्लेंट डालने के बाद एक टिकट नंबर जनरेट होगा, उससे आप अपना स्टेटस बाद में यहाँ से चेक कर पाएंगे। तो इसके लिए टाइप ऑफ इशू में आपको ऊपर लिखा गया है कि please enter the keyword of your issue that you are facing, for example G S T R one payment, G S T R three B, इस तरह से आपको अपनी कंप्लेंट के लिए लिखना है। तो जैसे हम यहाँ पर G S T R keyword डालकर देखते हैं तो देखिए बहुत सारी हमारे पास आ गई options, filled my G S T R three still invoice is mismatch, या G S T R one, G S T R one not able to submit during eleventh to fifteenth, G S T R two, G S T R two not editable. इस तरह से बहुत सारी हमारी जो क्वेरीज, जो कॉमन क्वेरीज के लिए जो इश्यूज़ हैं वो हमारे पास यहाँ पर अपीयर हो जाएंगे। कोई और कीवर्ड हम डाल के देखते हैं, जैसे एरर हम डाल कर देखते हैं। एरर डालते ही ये देखिए यहाँ पर और आ गया, error file is corrupt, error file nine not downloading, error file not generating, invoice duplication error, J S N pricing error. इस तरह से आपके पास बहुत सारी ऑप्शंस आप इनमें से चूज़ कर सकते हैं। जैसे कोई वैलिडेशन एरर आपको आ रही है, जैसे ही आप अपना इशू चूज़ करेंगे, जैसे मैंने यहाँ पर वैलिडेशन एरर सिलेक्ट किया, आपके पास कैटेगरी आएगी कि किस तरह का वैलिडेशन है, रजिस्ट्रेशन के लिए है, पेमेंट के लिए है, ऑफलाइन यूटिलिटी के लिए है, जीएसपी के लिए है, ई वे बिल के लिए, एनरोलमेंट के लिए है, तो वो आपको चूज़ कर लेना है। रिटर्न के लिए है, जैसे मैं रिटर्न चूज़ कर लेती हूँ। फिर उसके भी आपको सब कैटेगरी चूज़ करनी है कि जी एस टी आर टू के लिए है, वन के लिए, थ्री बी के लिए। तो इस तरह से आपको अपनी पढ़ते हुए इसमें से ऑप्शंस को पढ़ते हुए चूज़ कर लेना है। जैसे मैं यहाँ पर मान लीजिए G S T R three B के लिए चूज़ कर लेती हूँ कि मुझे एरर आ रही थी। अब यहाँ पर क्या है, जनरली आपके पास एक FAQ भी हर एक चीज़ के लिए अवेलेबल होगा, F A Q on G S T R three B. इसके लिंक पे जब आप क्लिक करेंगे तो आपके पास एक पी डी एफ फाइल जनरेट हो जाएगी जिसमें उस FAQ के रिलेटेड, मतलब जो आपका क्वेश्चन है, जो क्वेरी है, उसका सोल्यूशन दिया होगा। अगर आप उससे सेटिस्फाई हो जाते हैं तो फिर तो यहाँ पर येस कर लें। अगर आपको उसमें अपनी क्वेरी का सोल्यूशन नहीं मिलता तो आप क्लिक कर सकते हैं no I want to log my issue. जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे इसमें आपसे डिटेल मांगी जाएंगी। फर्दर आपका GST नंबर यहाँ पर आपको डालना होगा, GST ARN या TRN number, permanent account number भी आपको डालना होगा, फर्स्ट नेम और लास्ट नेम आपको एंटर करना होगा, मोबाइल नंबर जो आपका रजिस्टर है और जो ईमेल आईडी रजिस्टर है वो आपको डालना होगा, और फिर अपना इशू यहाँ पर डिटेल में 500 वर्ड्स तक आपको यहाँ पर एंटर करना होगा। इसके अलावा एक ऑप्शन और है आपके पास, आप कोई भी स्क्रीनशॉट, कोई PNG, JPG या पीडीएफ फाइल भी यहाँ पर अटैच कर सकते हैं जिसका साइज़ मैक्सिमम पाँच एमबी तक हो सकता है। फिर आपको यहाँ पे कैप्शंस एंटर करके करना होगा सबमिट। चलिए मैं यहाँ पर अपनी डिटेल्स एंटर कर लेती हूँ। एक क्वेरी यहाँ पर हम रजिस्टर करके देखते हैं। यहाँ पर मैंने फॉर्म एंटर किया तो मेरे पास बहुत सारे ऑप्शंस आ गए। मैं एक ये वाली क्वेरी जो print option is not there in the forms, ये मैं ओपन कर रही हूँ। तो यहाँ पर आपको कैटेगरी चूज़ करनी है। मैं रिटर्न के लिए ही ऑप्शन डाल रही हूँ। सब कैटेगरी मुझे डालनी है। Print option is not there in the forms. वैसे और भी बहुत सारे हैं, मैं कोई भी चूज़ कर सकती हूँ। जैसे ही मैं सब कैटेगरी भी चूज़ कर लूँगी तो मेरे पास एक तो ये फाइल आएगी print option is not there in the form की FAQ file. मैं इसको डाउनलोड करके देख सकती हूँ कि क्या इसमें मेरी क्वेरी से रिलेटेड सॉल्यूशन है। Print option is not there in the form इन्होंने लिखा है we can not directly print the form from GST portal, however we can view and download e-filled return by using the service return view e-file return service from the GST portal, and for certain returns like GSTR1 and GSTR2 only summary report of the return will be available and downloadable. तो ये उन्होंने मेरी क्वेरी का एक आंसर जो FAQ में था ऑलरेडी उनके पास वो दिया। अगर मैं इससे सेटिस्फाई हूँ तो मैं इस पर येस कर लूँगी, मैं नहीं हूँ तो मैं नो करके अपनी डिटेल्स को एंटर कर रही हूँ। डिटेल्स डालने के बाद यहाँ पर इशू में भी कुछ लिख दिया है, थोड़ा सा लिख दिया है। मेरे पास अभी कोई अटैचमेंट नहीं है अटैच करने के लिए। अब मैं एंटर कर रही हूँ कोड, सबमिट पे क्लिक कर लेते हैं।
क्लिक करना है मुझे कंफर्म करने के लिए येस पर। ये आ गया है ticket number has been created for your issue and details have also been sent to your registered email address. तो ईमेल पे भी मुझे एक नोटिफिकेशन आ गया है इस टिकट नंबर के लिए और ये टिकट नंबर मुझे फ्यूचर में अपने पास सेव करके रखनी है। वैसे मेरी ईमेल पर भी आ गई होगी, मैं चेक कर लेती हूँ। और आपके पास यहाँ पर ऑप्शन भी है, आप इसे सेव एज पीडीएफ कर सकते हैं, प्रिंट कर सकते हैं और ओके अगर आप कर देंगे तो फिर इस आप, आप इससे बाहर चले जाएंगे। तो हम अपने पास ये पीडीएफ सेव कर लेते हैं, देखते हैं पीडीएफ में क्या है। तो ये है पीडीएफ जिसमें टिकट नंबर लिखा हुआ है। तो अब हम देख लेते हैं इसका स्टेटस क्या है। एक बार अपनी ईमेल पे भी मैं चेक कर लेती हूँ क्या मेरे पास आया है। तो ये मेरे पास आ गई है ईमेल रिक्वेस्ट आईडी के साथ और इसमें लिखा हुआ है greetings, thank you for contacting us, this is help desk automated response desk confirming the receipt of your request, your request ID is this and has been registered with us and request status is open, we are working on the issue reported and will update you soon, GST help desk and contact number is this. तो इस तरह से आपको अपनी Complaint LODGE करनी है। इसके बाद अभी हम एक बार इस क्वेरी नंबर को कॉपी करके हम यहाँ पर चेक स्टेटस पे क्लिक करके देखते हैं। चेक स्टेटस पे क्लिक करते ही आपको टिकट नंबर एंटर करना है और आपको डालना है कैप्शंस एंड क्लिक करना है सर्च पे। स्टेटस में आया thank you, details related to your ticket has been sent to your registered email address. तो एकदम से तो आपके पास आ, आपकी क्वेरी का आंसर नहीं आएगा, पर जल्दी से जल्दी ये आंसर आपको अवेलेबल हो जाएगा। कुछ क्वेरीज तो हो सकता है आपकी on the spot FAQ file जो इन्होंने अवेलेबल कराई हुई है ग्रीवेंस पोर्टल पे उसी से रिजॉल्व हो जाए, और कुछ क्वेरीज के लिए आप फिर यही प्रोसेस कर सकते हैं जो मैंने अभी यहाँ पर आपको करके दिखाई है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो हिट द लाइक बटन। अगर आपको लगता है कि किसी के लिए इंपॉर्टेंट है तो उनके साथ ज़रूर शेयर कर लें। Thank you for watching. Bye bye.